Hello, good evening friends, all of you. I am Devi Singh sir. आज फिर एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आया हूँ। ये वीडियो हमारा रहेगा जीके जर्नल नॉलेज का। इस वीडियो में हम आपको कराने वाले हैं RASTMANDAL KHEL। RASTMANDAL KHEL क्या होते हैं, इसके बारे में हम आपको आज टोटल जानकारी देंगे इस वीडियो के माध्यम से। आपको फ्रेंड्स पता है कि हमारे जो वीडियोज़ हैं डेली जीके का एक वीडियो आता है और हम नए-नए टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं। तो आज हम आपको RASTMANDAL KHELON के बारे में बताएंगे और जो RASTMANDAL KHEL हैं या ओलंपिक खेल हैं, आपको पता है फ्रेंड्स, ओलंपिक खेलों के बारे में हम वीडियो बना चुके हैं, हमने आपको सारा कुछ बता दिया है। आज का मैटर हमारा RASTMANDAL KHELON का रहेगा। वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे समय-समय पर हमारे जो जीके के जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुंच सकें और आप अपने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलते हैं फ्रेंड्स अपने इस वीडियो की तरफ। देखिए, ओलंपिक खेलों के पश्चात RASTMANDAL KHEL, पुराना नाम ब्रिटिश एम्पायर खेल समारोह विश्व का ऐसा दूसरा सबसे बड़ा खेलोत्सव है। इस खेल समारोह का आयोजन प्राय दो ओलंपिक खेलों के मध्य किया जाता है, जिसे ओलंपिक वर्ष कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, आपकी समझ में आ गया होगा कि ओलंपिक खेलों के पश्चात RASTMANDAL, पुराना नाम ब्रिटिश एम्पायर खेल समारोह विश्व का ऐसा दूसरा सबसे बड़ा खेल खेलोत्सव है। सेकंड नंबर पर आता है ये आपका क्या, RASTMANDAL KHEL सेकंड नंबर पर आते हैं। जो पहली खेलों की जो फर्स्ट नंबर पर जो प्रतिस्पर्धा आपकी है वो ओलंपिक खेल है, और जो सेकंड नंबर की आपकी प्रतिस्पर्धा है वो आपकी जो है आपका RASTMANDAL KHEL है। एस्ली कपूर वे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने सद्भावना को प्रोत्साहन देने और पूरे ब्रिटिश राज के अंदर अच्छे संबंध बनाए रखने के लिए एक अखिल ब्रितानी खेल कार्यक्रम आयोजित करने के विचार को प्रस्तुत किया। वर्ष 1928 में कनाडा के एक प्रमुख एथलीट, कनाडा के एक प्रमुख एथलीट बॉबी रॉबिन्सन को प्रथम RASTMANDAL KHELON के आयोजन का भार सौंपा गया। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि जो प्रथम हमारे RASTMANDAL KHEL थे वो कब शुरू हुए, आपको ध्यान रखना है 1928 में सौंपा गया था। और वो प्रथम व्यक्ति का नाम क्या था? बॉबी रॉबिन्सन। ये खेल 1930 में हैमिल्टन शहर ऑन्टारियो कनाडा में आयोजित किए गए। प्रथम RASTMANDAL KHEL friends आपके 1930 में ये हैमिल्टन शहर में फर्स्ट बार किए गए और इसमें 11 देशों के 400 खिलाड़ियों ने हिस्सा लिया। बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट आज की मैं GK लेकर के आपके लिए आया हूँ और सिंपल भी है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपकी समझ में नहीं आएगा। 1934 ईस्वी में लंदन में होने वाले दूसरे RASTMANDAL KHEL में भारत ने पहली बार भाग लिया। क्वेश्चन बिल्कुल बनता है फ्रेंड्स यहाँ से कि प्रथम बार भारत ने RASTMANDAL KHELON में कब भाग लिया? 1934 ईस्वी में। RASTMANDAL KHEL कब होते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि जब दो ओलंपिक खेलों के बीच का जो टाइम होता है उसमें आपके RASTMANDAL KHEL होते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। वर्तमान में राष्ट्रमंडल देशों की संख्या, सदस्य संख्या जो है वो तिरपन है, लेकिन खेलों में इकहत्तर टीमें हिस्सा लेती हैं। अब चलते हैं आगे, तो ये आपका दिया हुआ है। तो वर्ष 2001 में RASTMANDAL KHELON द्वारा मानवता, समानता और नीति की तीन मान्यताओं को अपनाया गया, जो RASTMANDAL KHELON की मूल ध्येय है। इसका मुख्यालय लंदन संयुक्त राजशाही में है। RASTMANDAL KHEL परिसंघ की मोहर 2001 में अपनाई गई। और ये देखिए, ये जो मोहर है ये RASTMANDAL KHELON की मोहर है। यहाँ पर R red, Y yellow, B blue. RASTMANDAL KHEL 2018 कुछ विशेष तथ्य मैं आपको बता देता हूँ यहाँ से। 21वें RASTMANDAL KHEL गोल्ड कोस्ट क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में 4 अप्रैल से 15 अप्रैल 2018 तक आयोजित किए गए। क्वेश्चन बिल्कुल बनता है यहाँ से कि जो लास्ट बार अभी हमारे खेल हुए राष्ट्रमंडल वो कौन से सन में हुए? वो 4 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच 2018 तक आयोजित किए गए। और ये खेल कहाँ पर हुए? क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया में ये खेल आपके हुए। ऑस्ट्रेलिया पांचवीं बार RASTMANDAL KHELON की मेजबानी कर रहा है। देखिए यहाँ से कुछ भी नहीं छूटने वाला है। यदि RASTMANDAL KHELON से कोई क्वेश्चन आएगा तो फ्रेंड्स आपको वो छोड़ना नहीं है। तो देखते हैं, आगे चलते हैं। RASTMANDAL KHEL 2018 का उद्घाटन चार्ल्स वे येल्स के राजकुमार ने करार स्टेडियम मुख्य आयोजन स्थल और में किया। इसका आधिकारिक समापन एडवर्ड वेसेक्स के अर्ल महारानी एलिजाबेथ द्वितीय और राजकुमार फिलिप एडिनबर्ग के ड्यूक के चार संतानों में सबसे छोटी संतान ने किया। नेक्स्ट आगे चलते हैं। परंपरा के अनुसार खेलों के पिछले संस्करण में मेजबान स्कॉटलैंड परेड में सबसे पहले क्रम पर आया। इसके बाद शेष प्रतिभागी यूरोपीय देश आए। इसके बाद सभी देश अपने महाद्वीपों के अंग्रेजी वर्णमाला क्रम के अनुसार परेड में शामिल हुए। ऑस्ट्रेलिया परेड में सबसे पीछे था। परेड में भारत अड़तीसवें नंबर पर था। तो ये बात आपकी समझ में आ गई होगी, जहाँ पर ये खेल होते हैं वो कौन से स्थान पर चलता है और जो अन्य जो देश होते हैं जो भाग लेते हैं इन खेलों में वो आपको पता है वो मध्य में परेड के दौरान चलते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। 21वें RASTMANDAL KHEL की थीम है शेयर द ड्रीम, यानी साझा करें। 21वें RASTMANDAL KHEL का शुभारंभ शुभंकर बोरोई नाम का कार्टून करेक्टर है। इस बार के खेल के लिए पदक ऑस्ट्रेलिया ने के कलाकार डेल वनी कुकाटू कोलिंस ने डिजाइन किए हैं। पदक गोल्ड कोस्ट समुद्र तट की ग्राफिकल थीम पर तैयार किए गए। पदक का व्यास तिरसठ मिलीमीटर, वजन एक पॉइंट अड़तीस से एक सौ तिरसठ ग्राम के बीच है। क्वींस बैटन रिले धावक Sally Pearson Australia track and field थी। RASTMANDAL KHEL में क्वींस बैटन रिले की शुरुआत कार्डिफ ब्रिटेन उन्नीस सौ अट्ठावन के RASTMANDAL KHEL से हुई। पारंपरिक रूप से बैटन रिले बकिंघम पैलेस से शुरू होता है। नेक्स्ट आगे चलते हैं, कुछ और जानकारी हम RASTMANDAL खेलों के बारे में आपको बताते हैं। 21वें RASTMANDAL KHEL में खिलाड़ियों की ओर से शपथ कारेन मर्फी ने ली। 21वें RASTMANDAL KHEL में इकहत्तर राष्ट्रमंडल देशों व क्षेत्रों के लगभग 4230 खिलाड़ियों ने भाग लिया। मालदीव ने अक्टूबर 2016 में RASTMANDAL खेलों से अपना नाम वापस ले लिया था। 31 मार्च 2018 को RASTMANDAL KHEL संघ के रूप में पुनः चयन होने के बाद गोबिया ने RASTMANDAL खेलों में वापसी की। 21वें RASTMANDAL KHEL में कुल 18 खेलों में 275 पदक स्पर्धाएं हुई। 8 मार्च 2016 को बीच वॉलीबॉल को 18वें खेल के रूप में घोषित किया गया। इस बार रिकॉर्ड 38 पैरा खेलों की स्पर्धाएं पांच विभिन्न खेलों एथलेटिक्स, साइकिलिंग, लॉन बॉल, तैराकी और भारोत्तोलन में आयोजित हुई। नेक्स्ट आगे चलते हैं फ्रेंड्स।
पदक तालिका में प्रथम दस स्थान पर रहे देश एवं उनके पदक, जो RASTMANDAL KHEL आपके 2018 में संपन्न हुए थे, उनकी पदक तालिका यहाँ पर दी हुई है। ऑस्ट्रेलिया स्वर्ण 80, रजत उनसठ, कांस्य उनसठ, कुल एक सौ अट्ठानवे। फ्रेंड्स, यहाँ पर इंग्लैंड 45, स्वर्ण, रजत 45, कांस्य 46, कुल 136। भारत 26 स्वर्ण पदक, 20 रजत, 20 कांस्य, छियासठ आपके कुल हो जाते हैं। तो ये टेबल आपके सामने दी हुई है। तो फर्स्ट टॉप टेन जो देश हैं वो फर्स्ट नंबर पर Australia, second England, third Bharat, fourth Canada, fifth New Zealand, sixth दक्षिण Africa, seventh Wales, eighth Scotland, ninth Nigeria और टेंथ आपका जो है साइप्रस। और साइप्रस ने जो है कुल मिलाकर के पंद्रह पदक हासिल किए। इससे आगे अब हम चलते हैं। इस बार के RASTMANDAL KHEL में जूडो को हटाया गया है, बास्केटबॉल को पुनः जोड़ा गया है और महिला रग्बी और बीच वॉलीबॉल जैसे नए खेलों को जोड़ा गया है। इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में पुरुषों एवं महिलाओं के लिए समान कार्यक्रम होंगे। यह इतिहास में पहली बार होगा कि किसी भी प्रमुख बहु खेल आयोजन में महिला एवं पुरुष के लिए समान खेल होंगे। डेविड डिक्सन पुरस्कार, मोस्ट इम्पोर्टेंट, डेविड डिक्सन पुरस्कार गोल्ड कोस्ट RASTMANDAL KHEL के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का पुरस्कार न्यूजीलैंड के भारोत्तोलक डेविड लित्ती को मिला। 105 किलो वर्ग में 403 किलोग्राम भार उठाकर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। डेविड डिक्सन पुरस्कार की लिस्ट में आते हैं। सत्रह वर्षों तक RASTMANDAL KHEL महासंघ के मानद सचिव रहे डेविड डिक्सन के नाम पर स्थापित यह पुरस्कार RASTMANDAL खेलों के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है। तो आपकी अब सारा कुछ समझ में आ गया होगा। जो डेविड डिक्सन पुरस्कार है ये किसके लिए जा, दिया जाता है? ये RASTMANDAL खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को दिया जाता है। इस पुरस्कार की शुरुआत 2002 में, देखिए कितने क्वेश्चंस यहाँ से आपके बन जाते हैं। यहाँ पर यह पुरस्कार की शुरुआत, जो ये पुरस्कार दिया जाता है, इसकी शुरुआत 2002 के मैनचेस्टर खेलों से की गई। 2002 में पहली बार यह अफ्रीकी की विकलांग तैराक नेताली डू टोइट को दिया गया था। भारत के यहाँ पर समरेश जंग 2006 मेलबोर्न को भी यह पुरस्कार दिया गया है। गोल्ड कोस्ट RASTMANDAL KHEL में सभी शामिल खेल और उनकी पदक स्पर्धाएं, एथलेट एक्वेटिक्स, यहाँ पर जल क्रीड़ा। अब यहाँ देखिए नाम दे दिए गए हैं, इनके अंतर्गत क्या क्या आता है हम आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पर एक्वेटिक्स, जल क्रीड़ा, ड्राइविंग, तैराकी, एथलेटिक्स अट्ठावन, बैडमिंटन में सिक्स, बास्केटबॉल, बीच वॉलीबॉल देख सकते हो सभी को, मुक्केबाजी, हॉकी, साइकिलिंग, पर्वतारोही, बाइकिंग, रोड ट्रैक, भारोत्तोलन, पावर लिफ्टिंग। इससे आगे चलते हैं, यहाँ पर जिम्नास्टिक, कालाबाजी, लयबद्ध, नेटबॉल, रग्बी या निशानेबाजी, स्क्वैश, टेबल टेनिस, ट्राइथलन, लान बॉल, ये सारे खेल RASTMANDAL KHELON में शामिल थे। इसके बाद में कुश्ती फ्रीस्टाइल भी है। हॉकी एवं बास्केटबॉल में पदक प्राप्त देश, हॉकी में और बास्केटबॉल में किन देशों ने पदक प्राप्त किए RASTMANDAL KHELON में? हॉकी पुरुष ऑस्ट्रेलिया, रजत न्यूजीलैंड और कांस्य इंग्लैंड। हॉकी में न्यूजीलैंड जो हॉकी महिला टीम है वहाँ स्वर्ण पदक न्यूजीलैंड ने लिया, ऑस्ट्रेलिया ने रजत लिया, इंग्लैंड ने कांस्य लिया। फिर आता है आपका बास्केटबॉल पुरुष में ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, न्यूजीलैंड, तीनों ही आपके पदक मैंने एक साथ आपको बता दिए हैं। बास्केटबॉल में जो है ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड। इक्कीसवां RASTMANDAL KHEL Bharat, Bharat का कैसा प्रदर्शन रहा है यहाँ पर। RASTMANDAL KHEL के उद्घाटन समारोह के दौरान भारतीय दल की अगुवाई रियो ओलंपिक रजत पदक विजे-, विजेता बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु ने किया। उद्घाटन समारोह में भारतीय दल कोट पैंट में उत-, उतरा। तो जब 21वें RASTMANDAL KHEL आपके हुए थे तो यहाँ पर जो उद्घाटन समारोह जब हुआ था तो भारतीय दल यहाँ पर कोट पैंट पहन करके उतरा था। इसकी टेबल मैं आपको बता देता हूँ। 21वां RASTMANDAL KHEL में भारत द्वारा जीते गए सभी छियासठ पदक। तो भारत ने टोटल कितने पदक जीते यहाँ पर? छियासठ। निशानेबाजी में देखिए टोटल सोलह पदक जीते, आप देख लेना, स्वर्ण, रजत और कांस्य अलग-अलग दिए हुए। कुश्ती में बारह, भारोत्तोलन में नौ, मुक्केबाजी में जो है नौ आपके, टेबल टेनिस में आठ, बैडमिंटन में आपके यहाँ सिक्स हो जाते हैं, एथलेटिक्स में थ्री, स्क्वैश में टू, पारा पावर लिफ्टिंग में वन और योग आपका टोटल हो जाता है। तो टोटल पदक आपके कितने? छियासठ पदक इक्कीसवें RASTMANDAL KHELON में भारत ने प्राप्त किए। तो RASTMANDAL KHEL में भारत ने अभी तक कुल एक सौ इक्यासी स्वर्ण, एक सौ पिछहत्तर रजत और एक सौ अड़तालीस कांस्य पदक सहित कुल पाँच सौ चार पदक जीत चुका है। मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ आपका बन जाता है। यदि टोटल आपको एग्ज़ाम में पूछने लगे तो RASTMANDAL KHELON में भारत ने अभी तक एक सौ इक्यासी स्वर्ण, एक सौ पचहत्तर रजत, एक सौ अड़तालीस कांस्य पदक सहित कुल कितने पदक ग्रहण किए वो आपके 504 हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आगे और कुछ जानकारी आपको बता देना चाहते हैं RASTMANDAL KHELON के बारे में ही। देखिए, इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में भारतीय दल की कुल सदस्यों की संख्या 325 थी, जिसमें 221 खिलाड़ी, अट्ठावन प्रशिक्षक, 17 डॉक्टर्स एवं फिजियोस, सात मैनेजर एवं 22 अन्य स्टाफ थे। इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में भारत की झोली में पहला पदक पीवी पी गुरु राजा ने पुरुषों के भारोत्तोलन के छप्पन किलो वर्ग में रजत पदक जीतकर डाला। इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में भारत को पहला स्वर्ण पदक भारोत्तोलक मीराबाई चानू ने 48 किलोग्राम किलो वर्ग में दिलाया। इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में हीना सिद्धू ने 25 मीटर पिस्टल शूटिंग में स्वर्ण एवं 10 मीटर एयर पिस्टल में रजत पदक जीता। एक ही RASTMANDAL KHEL में स्वर्ण एवं रजत जीतने का कारनामा हीना ने दूसरी बार किया। 2010 RASTMANDAL KHEL में भी हीना ने पेयर्स 10 मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण एवं 10 मीटर एयर पिस्टल में रजत पदक जीता था। नेक्स्ट हम चलते हैं, देखिए भारत के लिए सबसे कम उम्र में स्वर्ण जीतने का रिकॉर्ड मनु भाकर ने बनाया। मोस्ट इंपोर्टेंट मनु भाकर, क्या आपका जो ये है मनु भाकर जो खिलाड़ी है सबसे कम उम्र में, सबसे कम उम्र में स्वर्ण जीतने का रिकॉर्ड बनाया मनु भाकर ने बनाया। इसने इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में 16 वर्ष की अवस्था में 10 मीटर एयर पिस्टल महिला वर्ग में स्वर्ण पदक जीता। टेबल टेनिस के महिला एकल का स्वर्ण मनिका बत्रा ने जीता। टेबल टेनिस के महिला एवं पुरुषों की टीम का स्वर्ण भी इक्कीसवें RASTMANDAL KHEL में भारत ने जीता। नेक्स्ट एथलेटिक्स में नीरज चोपड़ा ने पुरुषों की जेवलिन थ्रो का स्वर्ण पदक जीता। पैरा पावर लिफ्टिंग में सचिन चौधरी ने पुरुषों की हैवी वेट में कांस्य पदक जीता। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है बैडमिंटन महिला एकल का स्वर्ण एवं रजत दोनों पदक भारत की झोली में आया। साइना नेहवाल ने स्वर्ण एवं पीवी सिद्धू ने रजत पदक जीता। बैडमिंटन के मिश्रित टीम प्रतियोगिता का स्वर्ण भी भारत ने जीता। तो आज फिर यहाँ एक टेबल और दे दी गई है, मैं आपके लिए एक टेबल और लेकर के आया हूँ कि इसमें जब से RASTMANDAL KHEL शुरू हुए किसी भी देश का जो आयोजन, जो स्थल है, देश है, प्रतियोगी देश, कितने देशों ने भाग लिया, खेलों की संख्या कितनी थी, प्रथम स्थान पर कौन आया, स्वर्ण कितने प्राप्त हुए, रजत कितने हुए, कांस्य कितने हुए और स्थान क्या रहा। तो यहाँ देखिए 1930 में जो ये RASTMANDAL KHEL थे हैमिल्टन में हुए, 1934 में लंदन, 38 में सिडनी, 50 में फिर ऑकलैंड में, वैंकूवर में, उन्नीस सौ अट्ठावन कार्डिफ, उन्नीस सौ बासठ पर्थ में, छियासठ में किंगस्टन में, सत्तर में एडिनबरा, चौहत्तर में क्राइस्ट क्राइस्ट चर्च, अठहत्तर में एडमंटन, बयासी में ब्रिस्बेन, छियासी में एडिनबरा, नब्बे में ऑकलैंड, चौरानवे में विक्टोरिया, अट्ठानवे में कुआलालंपुर, दो में 2002 में मैनचेस्टर, छः में मेलबोर्न, दस में नई दिल्ली में हुए थे RASTMANDAL KHEL, चौदह में ग्लासगो, अठारह में गोल्ड कोस्ट और बाईस में बर्मिंघम में हुए थे। और ये जो देश थे, ये इनके जो देश हैं, इनका आयोजन करने वाले देश ये थे। तो आप फ्रेंड्स इनको देख लेना। प्रतियोगी देश जिन्होंने भाग लिया, कितने कितने देशों ने भाग लिया। शुरुआत में ग्यारह देश थे, सोलह, पंद्रह, इस तरीके से आपको ये टेबल दे दी गई है। मैंने वीडियो यहाँ पर रोक दिया है कुछ समय के लिए, अपने चार्ट को बिल्कुल फिक्स कर दिया है आपके सामने। खेलों की जो संख्या है वो ये यहाँ पर दे दी गई है, इनको आप नोट कर सकते हो। प्रथम स्थान जो आपका है, फर्स्ट में इंग्लैंड है, फिर इंग्लैंड है, Australia, Australia, England, England, Australia, England, Australia, Australia, Canada, Australia, England. देखिए ऑस्ट्रेलिया ने बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन किया है आज तक RASTMANDAL KHELON में। ऑस्ट्रेलिया ही लगभग हर बार ऑस्ट्रेलिया ही प्रथम आया है। यहाँ पर स्वर्ण पदक जो हैं आपके, वो आपके यहाँ देखिए जिसने जितने भी जीते थे वो यहाँ पर दिए हुए हैं, रजत भी दिए हुए हैं, कांस्य जो हैं यहाँ पर हैं, और स्थान आपके जो हैं ये फोर्थ, फोर्थ, सेकंड, फिफ्थ और थर्ड। देख लीजिए, ये आपकी पूरी टेबल दी हुई है RASTMANDAL KHELON की। और यहाँ पर आपको एक बात और मैं बता देना चाहता हूँ, लास्ट में आप ध्यान से देखिए कि जो नेक्स्ट RASTMANDAL जो खेल होंगे वो 2022 में होंगे और उनका जो स्थान होगा बर्मिंघम इंग्लैंड होगा। जो प्रस्तावित RASTMANDAL KHEL हैं वो अब कहाँ पर होंगे? वो 2022 में इंग्लैंड में होंगे। इससे पहले जो RASTMANDAL KHEL आपके हुए थे वो आपके गोल्ड कोस्ट ऑस्ट्रेलिया में आपके ये खेल हुए थे। तो फ्रेंड्स, आपने इस टेबल को नोट कर लिया होगा। मुझको काफ़ी टाइम हो गया है इस टेबल को आपके सामने बोर्ड पर इसको फिक्स किए। तो आपको ये आज का GK का जो वीडियो है आपको कैसा लगा, आपको RASTMANDAL KHELON के बारे में मैं समझता हूँ कि पूरी जानकारी प्राप्त हो गई होगी। और यदि वीडियो आपका ये, ये अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि जिससे समय-समय पर हमारे GK के जो वीडियोज़ पब्लिश होते हैं वो आप तक समय-समय पर पहुंच सकें। क्योंकि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की जब आप तैयारी करते हो, जब आप एग्ज़ाम देते हो, तो ऐसा तो कोई एग्ज़ाम होगा नहीं मेरे हिसाब से तो जिसमें एक या दो क्वेश्चन खेलों को लेकर के ना पूछे गए हों। तो फ्रेंड्स, हमारे अगले वीडियो का इंतज़ार करिए, फिर हम किसी ना किसी टॉपिक पर अपना GK का नया वीडियो लेकर के आएंगे। Thank you.